तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Mini Attempt e-Classes channel पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपको रेगुलर क्लासेस इस समय दे रहा हूं एनाटॉमी फिजियोलॉजी से रिलेटेड, चाहे वो स्टूडेंट NEET का एपीरियंट हो, चाहे Nursing का हो, चाहे Medical का हो, हर किसी के लिए ये लेक्चर्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और इस समय जैसा कि आप जानते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम सीरीज चल रही है। इससे पहले मैंने आपको ब्लड वेसल्स के बारे में, हार्ट के बारे में, ब्लड सर्कुलेशन के बारे में पढ़ाया था। आज हम पढ़ने वाले हैं एक नया टॉपिक, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है Conductive System of heart. तो टॉपिक को शुरू करने से पहले हम आज की क्लास को, आज की क्लास के माहौल को थोड़ा सा पॉजिटिव बना लें। तो एक पॉजिटिव, एक प्यारे से थॉट के साथ में हम क्लास शुरू करेंगे। ध्यान से सुनिएगा। लक्ष्य एक होता है, लक्ष्य एक होता है और रास्ते अनेक। लक्ष्य एक होता है, रास्ते अनेक। कभी रास्ता बंद हो जाए तो रास्ता बदलो, लक्ष्य नहीं। याद रखिएगा, लोग क्या करते हैं कि एक बार एग्जाम दिया, फेल हो गए, कोई बड़ी बात नहीं है, कई सारे लोग हो जाते हैं, लेकिन वो क्या गलती करते हैं कि वो अपने लक्ष्य को ही बदल देते हैं, माने उस एग्जाम से ही वो छोड़ देते हैं, उसके लिए आस ही छोड़ देते हैं। हमें ऐसा नहीं करना है। जब भी आप कभी भी एक बार फेल हो जाएं, किसी कार्य को करने में एक बार असफल हों, तो उस समय हमें अपने लक्ष्य को बदलना नहीं है, हमें उसमें और मेहनत करनी है और नए नए रास्ते खोजने हैं और नए नए तरीके खोजने हैं जिससे हम उसको प्राप्त कर सकें। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, लक्ष्य कभी नहीं बदलिएगा, रास्ते बदल सकते हैं, कोई रास्ते हजार हैं। ठीक है, चलिए तो हम शुरू करते हैं आज की क्लास Conductive System के बारे में। Conductive System क्या है? Conductive System एक हार्ट के अंदर पाए जाने वाला स्पेशल सिस्टम है। याद रखिएगा, हार्ट के अंदर पाया जाने वाला एक स्पेशल सिस्टम है जो हार्ट के अंदर cardiac impulses को, किसको? Cardiac impulses को बनाने और फैलाने का काम करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के लिए ये सिस्टम ही जरूरी होता है। तो चलिए देखते हैं क्या है ये। It is the specialise और modified cardiac muscle fibre in the heart. Cardiac system बना किससे होता है? ये स्पेशल cardiac मसल फाइबर से बना हुआ होता है जो कि हार्ट के अंदर पाई जाती है। मैंने आपको पहले भी हार्ट जब पढ़ाया था उस समय बताया था कि क-, हमारी मायोकार्डियम के अंदर स्पेशल मसल्स होती हैं जिनका नाम होता है cardiac मसल, जो ओनली हार्ट में पाई जाती हैं। उन्हीं का मॉडिफाइड फॉर्म है, उन्हीं का एक, अ, फाइब्रस फॉर्म है जो cardiac सिस्टम या Conductive System बनाता है, जो conduction of nerve impulses, conduction of electrical impulses हमारे हार्ट में करता है। तो नीचे लिखा भी हुआ है, they produce and conduct the electrical impulses throughout the heart. Heart के अंदर electrical impulses को कंडक्ट कराने का इसका काम होता है, इसलिए इसका नाम रखा गया है Conductive System. ठीक है, तो सिस्टम किसी एक के लिए नहीं यूज होता। सिस्टम वर्ड जिसमें कई सारे ऑर्गन्स या कई सारे एलिमेंट्स आते हों उसे हम क्या कहते हैं, सिस्टम्स। तो आगे देखते हैं हम क्या क्या आता है इसके अंदर। Parts of conductive system. Conductive system के चार पार्ट होते हैं, याद रखिएगा। Conductive System चार पार्ट से मिलकर के बना हुआ है, चार चीजें मिलकर के Conductive System बनाती हैं। पहला है SA node, दूसरा है A.V Node, तीसरा है Bundle of HIS और चौथा है Purkinje fibers. नीचे डायग्राम में आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको क्लियरली दिखाया गया है, मैंने आपको क्लियरली दिखाया है कि SA node किधर है, A.V Node कहाँ है, Bundle of HIS कहाँ है और Purkinje फाइबर। ये पूरा डायग्राम काय का है, Conductive System किस तरीके से हार्ट में फैला हुआ है, ठीक है, उसका डायग्राम है। चलिए अब हम एक एक करके इन पार्ट्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे SA node क्या है। तो SA node का पूरा नाम होता है साइनो एट्रियल नोड। SA node का पूरा नाम क्या होता है, साइनो एट्रियल नोड, ठीक है। उसके बाद में इसे हम नेचुरल pacemaker ऑफ हार्ट भी कहते हैं। सामने लिखाई दिखाई दे रहा होगा आपको, इसे हम नेचुरल pacemaker ऑफ हार्ट कहते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि नेचुरल pacemaker का नाम बताइए, तो उसका नाम होगा SA node, ठीक है। क्यों इसे ऐसे, SA node को क्यों हम नेचुरल pacemaker कहते हैं, तो इसके पीछे का कारण ये है कि SA node ही एक ऐसा नोड है, एक ऐसा स्थान है हार्ट के अंदर जहां से इंपल्सेस जनरेट होती हैं, इंपल्सेस बनती हैं। ऐसा क्यों होता है? फिर आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि इंपल्सेस बनाता क्यों है, सिर्फ यही क्यों बना रहा है और कोई क्यों नहीं बना रहा? क्योंकि इसके पास में केमिकल्स होते हैं, जैसे, अ, एड, अ, जैसे एड्रिनल ग्लैंड से निकलने वाला एड्रेनालाइन, जैसे एसिटल कोलाइन, तो बहुत सारे न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, बहुत सारे केमिकल्स हैं जो यहाँ पर इस काम को करवाते हैं, जैसे बॉडी का सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन जो इस काम को यहाँ पर करवाता है। तो SA node क्या होता है, नेचुरल pacemaker जो जनरेट करता है इंपल्सेस को, ठीक है, इसलिए इसको हम नेचुरल pacemaker कहते हैं। और इसकी फ्रिक्वेंसी क्या है, फिर सवाल आता है इसकी फ्रिक्वेंसी क्या है कि कितनी ये इंपल्सेस करता है जनरेट, तो 100 टाइम पर मिनट, 100 बार, एक मिनट में 100 बार ये इंपल्सेस, अ, जनरेट करता है, बनाता है, तो याद रखिएगा। फिर बात आती है इसकी लोकेशन क्या है, ये किस जगह पाया जाता है, तो it is located at the walls of right atrium. The walls of right atrium, मैंने दो बार बोला इस बात को, ये राइट एट्रियम की वॉल्स में पाया जाता है। कहां? Below the entrance of superior vena cava. Superior vena cava जहां खुलती है, जहां राइट एट्रियम में सुपीरियर वीना कावा खुलती है, उसके जस्ट नीचे की तरफ SA node पाया जाता है, उपस्थित होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे A.V Node के बारे में। A.V Node, इसका पूरा नाम होता है एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। क्या नाम होता है? Atrioventricular node. इसको हम सेकंड नेचुरल pacemaker कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये SA node से रिसीव करता है इंपल्सेस को और उन्हें रेगुलेट करता है। ज्यादा आई या बढ़ी हुई इंपल्सेस को घटाता है और घटी हुई को बढ़ा देता है, यानी इम्पल्स, ये एम्पलीफिकेशन का भी काम करता है और रेगुलेशन का भी काम करता है, ठीक है।
It is located at the lower side of inter interatrial septum. ये किधर पाया जाता है? ये लोअर साइड में पाया जाता है इंटरएट्रियल septum पर। ये इंटरएट्रियल septum क्या है? दोनों एट्रियम को बांटने वाली जो दीवार है, हार्ट के अंदर दोनों एट्रियम्स को बांटने वाली जो दीवार है उसे हम इंटरएट्रियल septum कहते हैं, जो आपको इधर डायग्राम में साफ साफ दिखाई दे रहा होगा A V Node का लोकेशन और उसकी जगह। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट बात करेंगे। यहां पे मैंने आपके सामने नोट लिखा है, नोट का मतलब होता है इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो इसको नोट कर लो, फटाफट से लिख लो। इंटरनोडल फाइबर्स ये क्या होती हैं? ये इंटरनोडल फाइबर बड़ी स्पेशल फाइबर होती हैं जो SA node से A.V Node तक कंडक्शन करती हैं। क्या करती हैं ये? SA node से लेती हैं इंपल्सेस को, A.V Node को दे देती हैं। तो ये इनका काम होता है। आप नीचे डायग्राम में देख भी सकते हैं, मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है कि साइनो एट्रियल नोड से A.V Node के बीच में जो फाइबर्स हैं वो इंटरनोडल फाइबर्स कहलाती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे Bundle of HIS की। Bundle of HIS क्या है? Bundle of His, bundle, bundle means गट्ठर हम कह सकते हैं या समूह हम कह सकते हैं, समूह जोड़। तो Bundle of HIS क्या है? इसको हम एवी बंडल्स के नाम से भी जानते हैं। Bundle of HIS को हम एवी बंडल्स के नाम से भी जानते हैं और ये रिसीव करता है इंपल्सेस को A.V Node से Purkinje फाइबर को देने के लिए। ध्यान रखना, A.V Node से ये लेता है और कहां पे दे देता है? Purkinje फाइबर को ये दे देता है। फिर बात आती है इसकी लोकेशन की, तो ये उपस्थित होता है सेप्टम ऑफ हार्ट पर। ये हार्ट के सेप्टम पर पाया जाता है। हार्ट का सेप्टम किसे कहते हैं? जहां या जिस दीवार के द्वारा या जिस वॉल के द्वारा हमारा हार्ट राइट और लेफ्ट दोनों में इक्वली बटा हुआ होता है उसे हम सेप्टम कहते हैं। तो उस सेप्टम पर इसका बंडल, इसकी दो ब्रांच, लेफ्ट और राइट ब्रांच दोनों ही पाई जाती हैं Bundle of HIS की। आप नीचे डायग्राम में यहाँ देख सकते हैं, क्लियरली मैंने आपको दिखाया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करने वाले हैं Purkinje fibers की। तो Purkinje fibers क्या हैं? Purkinje fibers ऐसी स्पेशल फाइबर हैं, ऐसी स्पेशलाइज्ड फाइबर हैं जो पूरे हार्ट में फैली हुई होती हैं। cardiac मसल से ही ये बनी हुई होती हैं, cardiac फाइबर से ही ये मिलकर के बनी हुई होती हैं और ये Bundle of HIS से रिसीव करती हैं इंपल्सेस को और पूरे हार्ट में दे देती हैं। आप मेरे साइड में आपको इस समय एनिमेशन के द्वारा मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है किस तरीके से, गौर से देखना। पहले SA node ने करंट छोड़ा, इंटरनोडल फाइबर ने उसे रिसीव किया, इंटरनोडल फाइबर ने उसे दिया A.V Node को, और A.V Node से वो सीधे गए Bundle of HIS में, और Bundle of HIS right और लेफ्ट दो ब्रांच है, तो राइट और left Bundle of HIS ने राइट और लेफ्ट Purkinje fibers में उसको दिया, जिसके कारण क्या हो रहा है, हार्ट एकदम से कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। जैसे ही SA node ने करंट छोड़ा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट हो गया, जैसे ही उसने करंट देना बंद कर दिया हार्ट फैल गया। तो इस तरीके से हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन और हार्ट का रिलैक्सेशन दोनों जो फंक्शन है वो कंडक्टिव सिस्टम कंट्रोल करता है। आप इजीली वीडियो में देख सकते हैं, इजीली आप एनिमेशन के थ्रू देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, thank you very much. अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके साथ में शेयर करें, और हमारे चैनल Mini Attempt को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि बेल आइकन को दबाना, क्योंकि बेल आइकन आपने अगर प्रेस नहीं किया और बेल आइकन प्रेस करके ऑल नहीं किया तो आपको हमारे नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएंगे। अगर आपने ऑल कर दिया, बेल आइकन को दबा दिया, तो सभी नोटिफिकेशन, इधर से मैं वीडियो डालूंगा आपके पास में वीडियो पहुंच जाएगा। ठीक है, thank you.